उत्तर प्रदेश में योगी सरकार की बड़ी कार्रवाई के कई चकबंदी अधिकारियों और कर्मचारियों पर गाज गिरी है। भ्रष्टाचार में शामिल होने और अपने कार्य में लापरवाही बरतने वाले अधिकारियों के खिलाफ योगी सरकार जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाती है। इसी क्रम में चकबंदी विभाग ने दो जिलों और चकबंदी अधिकारियों के खिलाफ ये कड़ा एक्शन लेते हुए उन्हें सस्पेंड कर दिया है। वहीं एक दूसरे जिले के भी कई चकबंदी अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ जांच के भी आदेश दे दिए गए हैं। अपने काम में अनियमितता बरतने के साथ साथ पद का दुरुपयोग करने के आरोप में मिर्जापुर और बांदा के चकबंदी अधिकारियों को सस्पेंड किया गया है। इन दोनों अधिकारियों के खिलाफ अब विभागीय जांच भी बैठेगी, जिसके आदेश राज्य के चकबंदी आयुक्त जीएस नवीन ने दे दिए हैं। इतना ही नहीं, मैनपुरी में भी कई अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ विभागीय जांच के आदेश दे दिए गए हैं और उन्हें कारण बताओ नोटिस भी जारी किया गया है। जानकारी के मुताबिक बांदा में वित्तीय वर्ष 2023-24 में धारा 27 और बावन के अंतर्गत लक्षित ग्राम उमेड़ा का कार्य पूरा न हो करने और ग्राम बहिंगा में सहायक चकबंदी अधिकारी स्तर पर हुई गलतियों का समाधान कर काम को आगे बढ़ाने के बजाय गांव को सहायक चकबंदी अधिकारी स्तर पर प्रत्यावर्तित करने और सीसीएमएस पोर्टल के जरिए न्यायालय न चलाने आदि कई अनियमितताओं के लिए चकबंदी अधिकारी राणा प्रताप को निलंबित करते हुए उन्हें के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई के आदेश भी दे दिए हैं। इसी तरह मिर्जापुर के चकबंदी अधिकारी राजेंद्र को भी अपने काम में लापरवाही करने के कारण निलंबित किया गया है। उन पर आरोप है कि उन्होंने एक मृतक की जमीन की जांच किए बिना चार बार अलग अलग आदेश देकर अपने पद का दुरुपयोग किया है। वहीं मैनपुरी में चकबंदी अधिकारी मोहम्मद साजिद और चकबंदीकर्ता कालीचरण और रविकांत, चकबंदी लेखपाल अमित कुमार और अजय कुमार के खिलाफ विभागीय कार्रवाई की गई है। इसके अलावा मैनपुरी के उप संचालक चकबंदी एडीएम एफआर रामजी मिश्र को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। इन सभी के खिलाफ कार्य में लापरवाही का आरोप है।